Sexual Anxiety क्या है? सेक्सुअल चिंता क्या है? बहुत से ऐसे पुरुष हैं जो सेक्सुअलिटी का खुलकर आनंद नहीं ले पाते हैं और 80% महिलाएं तो क्लाइमैक्स तक पहुंच ही नहीं पाती हैं, वो चरम सुख का आनंद ले ही नहीं पाती हैं। इसके पीछे जो रीजन है, जो कारण है, वो कारण है Sexual Anxiety. आज के इस वीडियो में आप यही समझेंगे कि Sexual Anxiety क्या होती है और उसको कैसे दूर करना है। मैं हूं Rajender Jodhpuria, मनोवैज्ञानिक काउंसलर, और आपकी मानसिक और सेक्सुअल समस्याओं का समाधान समय-समय पर वीडियोस और काउंसलिंग के माध्यम से बताता रहता हूं। बात करते हैं महिला की Sexual Anxiety की। अब शुरुआत बचपन से करते हैं। बचपन में किसी लड़की का शारीरिक शोषण हुआ तो उसको मेल से चिढ़ होने लग जाएगी। जैसे ही मेल उसके पास आएगा उसके अंदर एंजाइटी होने लग जाएगी। अगर हमारे साथ कोई बुरी घटना घट जाती है तो उसका परिणाम भी बुरा होता है और वही बुरा परिणाम दोबारा घटना ना घटे इसके लिए एंजाइटी होने लग जाती है। जैसे एक पुरुष है, वो अपनी पत्नी के पास जाता है और जैसे ही वो सेक्स करने की कोशिश करता है, पत्नी कहने लग जाती है तेरी माँ ने ये कर दिया घर में ये, तो पुरुष को एंजाइटी हो जाती है। वो कहता है कि अरे अभी तू छोड़, अभी बाद में समस्याओं को ले लेंगे, अभी तो कहीं और पहुंचना है। लेकिन महिला फिर से वही शुरू कर देती है, तो पुरुष के लिए एंजाइटी की शुरुआत हो गई। फिर दोबारा जैसे ही वो एक्टिविटी करने लगे फिर यही, तो तीसरी बार पुरुष नज़दीक ही नहीं आएगा। जैसे ही वो अपनी पत्नी के नज़दीक जाएगा उसको एंजाइटी होने लग जाएगी, उसको फीलिंग ही नहीं आएगी। तो ऐसा ही महिलाओं के साथ भी होता है कि बचपन में जो बुरी घटना घट जाए या उनका शोषण हो जाए तो उनको सेक्सुअल एक्टिविटी से एंजाइटी होने लग जाती है। या धर्म ग्रंथों में बाबाओं ने, पंडितों ने, धर्म गुरुओं ने ये बताया होता है कि सेक्स बुरा होता है, इससे नरक में जाना पड़ता है, ये बहुत गलत एक्टिविटी है, इससे गंदगी फैलती है। तो महिलाओं के मन में ऐसे विचार हैं और जब भी वो सेक्स करने लगते हैं तो ऐसे विचार हावी हो जाते हैं, तो धीरे-धीरे उनको इस एक्टिविटी से भी एंजाइटी होने लग जाती है। तो ये है Sexual Anxiety कि जैसे ही कोई सेक्सुअल एक्टिविटी आप करने लगते हैं, महिलाएं सहज नहीं रह पाती हैं, वो असहज हो जाती हैं। ऐसा नहीं है कि उसको हर इंसान से एंजाइटी होगी। मान लीजिए कि रमेश नाम के इंसान ने बचपन में गलत किया तो उसको रमेश नाम से भी एंजाइटी हो जाएगी, लेकिन हो सकता है कि कोई लड़का उसे पसंद हो, उसका नाम अमित है, तो अमित से उसे एंजाइटी नहीं होगी। अमित से बात करना, उसे टच करना, उसके पास जाना उसे अच्छा लगेगा। ये एंजाइटी पर्टिकुलर होती है, कुछ कुछ इंसानों से हो सकती है जिस इंसान ने एक तो गलत किया, जैसे महिला का पति बिल्कुल अनाड़ी है, नशे में सेक्स करता है, उसे बहुत बाह्या तरीके से रोंदता है, उसे कुछ नहीं पता है, एरोजोनियस जोन का नहीं पता है, बस अपनी प्यास बुझाता है, महिला की कभी फिक्र ही नहीं करता है, तो महिला को अपने पति से Sexual Anxiety होने लग जाएगी। वो शरीर तो दे देगी लेकिन उसके अंदर कोई संवेदना या फीलिंग नहीं होगी, बस एक घटिया कृत्य बन के रह जाएगा। तो ये थी Sexual Anxiety. इसको दूर कैसे करना है, वो करना है गिल्ट भाव हटा करके काउंसलिंग और थेरेपी से। इसके लिए आप मुझसे बात भी कर सकते हैं। मानो तो मौज है, वरना समस्या तो हर रोज है।